हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे सीडीपी का PRACTICE SET, पूरे 30 क्वेश्चन को हम लोग इस क्लास में सॉल्व करेंगे। इस क्लास में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सेलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष टेट एंड सीटेट के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना और 30 में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर बताना। और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। UP TET and C TET exam की अलग अलग प्ले लिस्ट आपको दिख जाएगी, वहाँ पे Syllabus का वीडियो, exam pattern का वीडियो और बहुत ही जल्द मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करवाने वाला हूँ। आप लोग रेडी हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना। ओके, चलिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि निम्न में से जो है कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। यहाँ पे क्या है, पहला जो सिद्धांत है आपका अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, निरंतर जो है विकास का सिद्धांत, या परस्पर संबंध का सिद्धांत, या समान प्रतिमान का सिद्धांत। तो इसमें बताना है कि कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। तो यहाँ पे देखना ये तीनों हैं, निरंतर विकास का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत और समान प्रतिमान का सिद्धांत। ये सब क्या है, विकास के सिद्धांत है। और यहाँ पे अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत जो आपका है विकास का सिद्धांत नहीं है। पहला का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मूल प्रवृत्तियों को जो है 14 प्रकार से किसने जो है वर्गीकृत किया था। ये क्वेश्चन पूछा था। मूल प्रवृत्तियों के पिछली बार मतलब संख्या पूछ लिया था, तो 14 होती है। अब यहाँ पे अलग थोड़ा बदल दिया थोड़ा सा कि मूल प्रवृत्तियों को 14 प्रकार से किसने वर्गीकृत किया था, ड्रेवर ने या थॉर्नडाइक ने या मैकडूगल ने या वुडवर्थ ने। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा के नोट कर लेना, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पिछली बार 2021 के टेट में पूछा गया था ये। तो मैकडूगल ने जो है वर्गीकृत किया था इसको। यहाँ पे दूसरा का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, कुछ भी डाउट्स है तो मुझे आप लोग इंस्टा पे फॉलो करके डीएम कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। अगला प्रश्न है, एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, यह उदाहरण होगा क्षैतिज जो है अधिगम अंतरण का, या ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का, या द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण का, या कोई भी अधिगम अंतरण नहीं। तीसरा का राइट आंसर देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। चलिए बताइए सब लोग, और Telegram ग्रुप से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पे आपको जो है फ्री पीडीएफ एंड जो भी स्टडी मटेरियल रहेंगे वहाँ पे आपको मिलते रहेंगे बिल्कुल फ्री में, तो ज़रूर से ज़रूर आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। चलिए, एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, यह उदाहरण किसका होगा? यह ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का उदाहरण होगा। तीसरा का यहाँ पे बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अधिगम के प्रक्रम में जो है अभिप्रेरणा जो है सीखने वालों की स्मृति को तेज बनाता है, या पुराने अधिगम से नए अधिगम को विभेदित करता है, या एक दिशी रूप से सोचने में सीखने वालों को प्रस्तुत करता है, या नए सीखने वालों में अधिगम के लिए जो है रुचि का सृजन करता है। तो चौथा का जो भी राइट आंसर हो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करेंगे कि अधिगम के प्रक्रम में जो है अभिप्रेरण क्या करता है, ये आपको बताना है।
सभी को गुड इवनिंग भाई, सभी को गुड इवनिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दिया करें क्लास के एंड के पे, ताकि और सारे लोगों को हेल्प मिल सके। तो अधिगम के पक्रम में अभिप्रेरणा जो है आपका नए सीखने वालों में अधिगम के लिए जो है रुचि का सृजन करता है। यहाँ पे आपका, यहाँ पे फोर का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। कक्षा पाँच के न्यून दृष्टि वाले बच्चे को क्या करना चाहिए? निम्न स्तर के कार्य के लिए माफ़ करना उचित है, या उसके दैनिक कार्य में उसके माता-पिता तथा मित्रों को सहायता करनी चाहिए, या कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए एवं ऑडियो सीडी के जरिए सहायता प्रदान करना चाहिए, या कक्षा में विशेष बर्ताव करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि एक जो है कक्षा पाँच के न्यून दृष्टि वाले बच्चे को क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे कक्षा में सामान्य रूप से बर्ताव करना चाहिए एवं ऑडियो सीडी के जरिए जो है सहायता प्रदान करनी चाहिए। फाइव का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पे, निम्न में से कौन सी जो है पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। यहाँ पे सिक्स का जवाब देने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे खेलने की अवस्था है, प्रश्न करने की अवस्था है, अनुकरण करने की अवस्था है, दल समूह में रहने की अवस्था। तो यहाँ पे बताना है कि पूर्व बाल्य अवस्था की जो है विशेषता कौन सी नहीं है, ये आपको बताना है। सभी लोग सिक्स का जवाब देने का प्रयास करेंगे। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है सेवन नाइन ज़ीरो फाइव, और बेस्ट बुक की वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके देख सकते हैं। Seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग ले सकते हैं टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड, अगर आपको कुछ भी डाउट है तो। तो इसमें से देखिए कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। तो यहाँ पे देखना, यहाँ पे ये है अवस्था, ये है, ये है। यहाँ पे दल समूह में रहने की अवस्था, ये पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। यहाँ पे सिक्स का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अच्छा, पूर्व बाल्यावस्था की जो आयु मानी जाती है कितने वर्ष से कितने वर्ष मानी जाती है? ये तीन से छः वर्ष मानी जाती है। कितने वर्ष से कितने वर्ष? तीन से छः वर्ष मानी जाती है। तो यहाँ पे सिक्स का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। यहाँ पे ध्यान रखना, ये जो है, ये जो आपका दल समूह में रहने की अवस्था जो है, ये पूर्व बाल्यावस्था की नहीं बल्कि जो है बाल्यावस्था को कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार लगा के नोट कर लेना कि पियाजे के जो है संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है जन्म से दो वर्ष या ग्यारह से सोलह वर्ष या दो से सात वर्ष या सात से ग्यारह वर्ष। सभी लोग आंसर देने का प्रयास करेंगे। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक जो अवस्था होती है वो कितने वर्ष से कितने वर्ष होती है? तो ये होती है डियर जन्म से दो वर्ष। कितने वर्ष से होती है? जन्म से दो वर्ष होती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, बच्चों के जो है बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की जो है पहचान की गई है स्किनर के द्वारा या पियाजे के द्वारा या एरिक्सन के द्वारा या कोहलबर्ग के द्वारा। एट का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
तो बच्चों के बौद्धिक विकास की जो है चार विशिष्ट अवस्थाओं की जो है पहचान की गई है वो की गई है पियाजे के द्वारा। किसके द्वारा की गई है? पियाजे के द्वारा की गई है। ओके, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि शिक्षा की जो है किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किया है किसने? टीपी नन ने या फ्रोबेल ने, स्पेंसर ने या मॉन्टेसरी ने? नाइन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति का प्रतिपादन किसने किया है? तो फ्रोबेल ने किया है। नाइन का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है? टेन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। कौन सा इसमें कथन सही है? सभी कथनों को अच्छे से पढ़िए, फिर आप लोग बताइए इसमें कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पे तो यहाँ पे देखना कि यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। व्यक्तिगत व्यक्तिगत जो है विभिन्नताएं वंशक्रम के कारण होती हैं। सभी बालकों में कुछ भी समानता नहीं होती। व्यक्तिगत विभिन्नताओं के वक्र खींचकर दिखाने पर वह एक दिशा की ओर झुक जाता है। तो इसमें से देखिए आपका जो सही है डियर, ये पहला वाला कि यदि विद्यार्थियों का बुद्धि स्तर समान है तब भी उपलब्धि में विभिन्नता हो सकती है। टेन का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित में से जो है कौन सा कथन गलत है? पहला कथन है विकास एक जो है परिणात्मक प्रक्रिया है जिसका जो है ठीक ठाक मापन हो सकता है। दूसरा कथन क्या है कि प्रत्येक बच्चा विकास के चरणों में गुजरता है, फिर भी बच्चों में व्यक्तिगत भिन्नताएं बहुत होती हैं। तीसरा कथन क्या है, विकास परिपक्वन और जो है अधिगम पर आधारित होता है। चौथा है विकास वंशानुगतता और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया से होता है। तो इसमें देखिए आपका जो गलत कथन है वो ए वाला है कि विकास एक जो है परिणात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक ठाक मापन हो सकता है। इलेवन का जितने भी लोग यहाँ पे ए जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विकास के जो है मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? फ्रायड ने या वाटसन ने या एरिक्सन ने या कोहलर ने? विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया भाई? एरिक्सन ने किया है। यहाँ पे ट्वेल्व का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, जॉन डीवी द्वारा जो है समर्पित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं सामान्य विद्यालय या पब्लिक विद्यालय या फैक्ट्री विद्यालय या प्रगतिशील विद्यालय। जॉन डीवी द्वारा जो है समर्पित लैब विद्यालय के उदाहरण हैं तो वो आपका प्रगतिशील विद्यालय आपका हो जाएगा। थर्टीन का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, आप उसके साथ संतुष्ट रहेंगे या उसके उसे जो है अतिरिक्त गृहकार्य नहीं देंगे या वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह से उसे अनुप्रेरित करेंगे या उसके अभिभावकों को सूचित करेंगे कि वह बुद्धिमान है। बताइए सब लोग 14 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, आप क्या करेंगे? बताइए सब लोग। वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह से उसे जो है अनुप्रेरित करेंगे। यहाँ पे 14 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाषा क्या नहीं कर सकती है? बताइए सब लोग। विचार प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करती या विचार प्रक्रिया का निर्धारण नहीं कर सकती, हमारी विचार प्रक्रिया को पूरी तरह से नियंत्रित करती है या हमारी विचार प्रक्रिया को प्रभावित करती है। 15 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
भाषा जो है हमारी विचार प्रक्रिया को प्रभावित करती है। 15 का यहाँ पे डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 9 वर्ष के बालक की जो है नैतिक तर्कणा आधारित होती है किस पर? सभी लोग 16 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सब लोग, सभी को गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। 9 वर्ष के बालक की जो है नैतिक तर्कणा आधारित होती है किसी कार्य के भौतिक परिणाम उसकी अच्छाई या बुराई को निर्धारित करते हैं। यहाँ पे ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चों के जो है बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को जो है पहचाना गया था किसके द्वारा? कोहलबर्ग के द्वारा, स्किनर के द्वारा, एरिक्सन के द्वारा या पियाजे के द्वारा? बच्चों के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को जो है पहचाना गया था, ये किसके द्वारा पहचाना गया था? पियाजे के द्वारा पहचाना गया था। यहाँ पे 17 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित जो है चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे किन चरणों का अनुसरण करते हैं? बताइए सब लोग, ये ऑप्शन देख सकते हैं कौन-कौन से चरण हैं जिसका अनुसरण करते हैं बच्चे। तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण हो जाएगा और व्यक्तिता और विनिमय हो जाएगा, ए व बी आपका दोनों हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को जो है सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? खेल के मैदान में, विद्यालय एवं कक्षा में, या ऑडिटोरियम में, या गृह में। तो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? तो परिभाषित किया जा सकता है विद्यालय एवं कक्षा में जो है सबसे अच्छे तरीके से परिभाषित किया जा सकता है। यहाँ पे 19 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अध्यापिका ने एक कमेटी के प्रधान को सभापति के स्थान पर सभाध्यक्ष लिखा, यह संकेत करता है कि अध्यापिका क्या है? लिंग पूर्वाग्रह से ग्रस्त है, या एक अधिक उपयुक्त परिभाषित शब्द का पालन करती है, या एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है, या भाषा पर अच्छा अधिकार रखती है। यहाँ पे 20 का जितने लोग सी जवाब दे रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा कि एक लिंग मुक्त भाषा का प्रयोग कर रही है। ओके, चलिए, कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए जो है इस शिक्षक को जो है उचित है कि श्यामपट्ट का प्रयोग करना चाहिए, या चर्चा करना चाहिए, या कहानी कहना चाहिए, या प्रश्न पूछना चाहिए। तो कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए एक शिक्षक को उचित है कि वह जो है प्रश्न पूछता रहे। ओके, यहाँ पे 21 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का जो है आंतरिकीकरण किसमें होता है? अहम में होता है, या पराहम में होता है, या इदम, या परिस्थितियों में। 22 को जवाब देने का प्रयास करेंगे और सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। 22 का जो भी राइट आंसर आप लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिकीकरण पराहम में होता है। यहाँ पे 22 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आमतौर पर बच्चे जो है डॉट डॉट लिंग स्टेरियोटाइप बनाते हैं, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो यहाँ पे आमतौर पर बच्चे जो हैं विपरीत लिंग के जो है नकारात्मक गुणों पर ध्यान केंद्रित करके जो है लिंग स्टेरियोटाइप बनाते हैं। यहाँ पे 23 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, बड़ा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से जो है कौन सा लिंग वर्णन अक्सर लक्षित प्रशिक्षणों और कार्यशालाओं के माध्यम से महिलाओं की एजेंसी को बढ़ाने, सशक्तिकरण और उन्हें अपने जीवन का नियंत्रण जो है स्वयं करने का जो है शक्ति प्रदान करने पर केंद्रित तरीके से संदर्भित है, तो वो क्या है बताइए सब लोग। बहुत अच्छे, 24 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, विकासात्मक विकासात्मक तरीके में महिला। ओके, चलिए, लैंगिक जो है संवेदनशीलता का विपरीत है, लैंगिक विश्लेषण या लैंगिक अंधता या लैंगिक असमानता या लैंगिक क्षमता। 25 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। लैंगिक संवेदनशीलता का विपरीत है तो वो आपका है लैंगिक विश्लेषण। ओके, चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न है, प्राप्तांकों के समूह का वह बिंदु जिसके नीचे समूह के आधे प्राप्तांक और जिसके ऊपर समूह के आधे प्राप्तांक होते हैं कहलाता है क्या? मध्यमान या मध्यांक या बहुलांक या मानक विचलन। तो वो कहलाता है मध्यांक कहलाता है। 26 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ब्रेल लिपि एवं टेप रिकॉर्डिंग किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयोग किए जाते हैं? श्रवणबाधित विद्यार्थी के लिए, दृष्टिबाधित विद्यार्थी के लिए या अस्थिबाधित या शारीरिक रूप से विकलांग विद्यार्थी के लिए? तो ये जो है दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए किया जाता है, ठीक है, ब्रेल लिपि और टेप रिकॉर्डिंग। ओके, चलिए, आवृत्ति वितरण को रेखा चित्र द्वारा प्रदर्शित करने की विधियों में से जो है कौन सी एक जो है विधि है? आकृति कौन सी है? स्तंभाकृति या गुम्फाक्षर आकृति या स्वलिखित आकृति। यहाँ पे स्तंभाकृति एक विधि हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, एक शिक्षक को जो है साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ क्या है बताइए सब लोग। कि उनके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए ताकि उसे शिक्षण देने की जरूरत ना पड़े, या उनका अधिकारियों के उच्च स्तर से संपर्क होना चाहिए, या जो है उनको अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, या विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होनी चाहिए। तो एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका जो अर्थ होता है कि उनको अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। 29 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, डॉट डॉट के अनुसार इदम अहम तथा पराहम व्यक्तित्व के तीन घटक हैं, बताइए। 30 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, किसके अनुसार है ये? बंडूरा या युंग या एडलर या फ्रायड? तो ये है फ्रायड के अनुसार, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की सीडीपी की क्लास, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र की क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। इस बार टेट एग्जाम, सी टेट एग्जाम को पास करना है तो डेली क्लास को देखें, इस चैनल से आपको निश्चित मदद मिलेगी। तो 30 में से जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हुए हों कमेंट बॉक्स में अपना नाम स्कोर जरूर बताना। मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much.